jai shri ram. आज सभी भारतवासियों का, सभी राम भक्तों का बरसों का पुराना सपना, श्री ram mandir का सपना साकार हुआ। जैसा कि आपको पता है, आज Ayodhya में भूमि पूजन हुआ, जिसमें मोदी जी धोती और कुर्ता पहनकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और योगी जी Ayodhya पहुंचे। साथ में मोदी जी और योगी जी ने सोशल डिस्टेंसिंग का भी पालन किया। सभी ने मास्क भी लगाया था, मोदी जी, योगी जी और साथ में जितने भी वहां पे जो योगी थे, जितने साधु थे, सभी ने मास्क लगाया था और सभी ने सोशल डिस्टेंसिंग का पालन किया था। सबसे पहले मोदी जी और योगी जी Hanuman ji के मंदिर पहुंचे। माना जाता है कि भगवान श्री राम से मिलने के लिए और वहां उनके पास जाने के लिए हनुमान जी से परमिशन लेना पड़ता है। हनुमान जी के मंदिर में एंटर होते ही मोदी जी ने पहले अपने हाथ धोए, साफ तौलिए से अपने हाथ साफ किए और फिर वहां पे वो मंदिर में एंटर हुए। ये उनका भगवान में आस्था दर्शाता है। वहां उनको स्वागत के तौर पे पगड़ी पहनाया गया और एक अंग वस्त्र भी दिया गया और उस पगड़ी पे जिसपे अ, सिल्वर कलर का एक मुकुट लगा हुआ था। मोदी जी ने पहले हनुमान जी का आरती किया और उन्होंने आरती की थाली में कुछ पैसे भी दिए। इससे ये पता चलता है कि मोदी जी भले ही प्राइम मिनिस्टर हैं, लेकिन भगवान की पूजा करते वक्त उन्होंने वो सभी कुछ किया जो एक भक्त को करना चाहिए। तो हनुमान जी की पूजा और परमिशन लेने के बाद मोदी जी अपनी कार में बैठकर रामलला के मंदिर गए, जो कि हनुमान जी के मंदिर से करीब 500 मीटर की दूरी पे है। रामलला के मंदिर में पहुंचने के बाद मोदी जी ने भगवान राम को दंडवत प्रणाम किया, साष्टांग प्रणाम जिसको बोलते हैं। साष्टांग प्रणाम मीन्स अपने आप को भगवान के प्रति समर्पित कर देना। ऐसा मुझे नहीं लगता है कि किसी भी पीएम ने ऐसा किया होगा पहले। इससे ये पता चलता है कि मोदी जी श्री राम चंद्र जी के बहुत बड़े भक्त हैं। उन्होंने पारिजात का पौधा भी लगाया वहां पर। राम जी की पूजा आरती करने के बाद मोदी जी भूमि पूजन में गए और करीब बारह बज के पांच मिनट, बारह बज के पांच मिनट पर भूमि पूजन का पूजा शुरू हुआ। पंडितों ने गणेश जी का, जो कि विघ्नहर्ता और मंगल करता है, उनके मंत्र से भूमि पूजन स्टार्ट किया। आपको पता है कि कोई भी अच्छा काम करने से पहले गणेश जी की पूजा करने से सभी काम सफल होता है। जिस मुहूर्त का लोगों का बरसों से इंतजार था वो घड़ी आ गई। भूमि पूजन का शुभ मुहूर्त सिर्फ एक मिनट का था, जो कि बारह बज के चौवालीस मिनट से बारह बज के पैंतालीस मिनट के बीच, सो एक मिनट का मुहूर्त था। उस टाइम पे मोदी जी ने श्री ram mandir का ईंट रखा, नींव रखा वहां पे, और चांदी के फावड़े और कन्नी से मंदिर के नींव रखे पीएम मोदी ने। आज 500 साल का सपना साकार हुआ। सभी भारतवासियों का, सभी राम भक्तों का 500 साल का सपना साकार हुआ। भूमि पूजन में 9 शिलाओं का पूजन हुआ। आज भूमि पूजा में पीएम मोदी के साथ सीएम योगी, राज्यपाल आनंदीबेन पटेल और सभी प्रमुख नेता भी पहुंचे वहां पे। आज सभी हिंदू और भारतवासियों के लिए एक ये बहुत बड़ी गर्व की बात है। आज मोदी जी का प्रण पूरा हुआ आज मोदी जी का बरसों का पुराना प्रण पूरा हुआ। उन्होंने श्री राम मंदिर का ईंट रखा, एक नींव रखा। करीब आधे घंटे तक पूजा चला और भूमि पूजन के बाद राम भजन का भी आयोजन हुआ। राम भजन का कार्यक्रम भी वहां पे शुरू हुआ। इस अवसर पर सभी मिनिस्टर्स, चीफ मिनिस्टर्स और सभी नेता ने भी ट्वीट करके ट्विटर पर शुभकामनाएं दिया प्रधानमंत्री जी को। और फिर उसके बाद एक एक करके सभी ने स्पीच दिया, सभी ने भाषण दिया, जैसे कि योगी जी ने भाषण दिया और राम जी का जो जन्म स्थान है, जहाँ पे श्री राम जी ने जन्म लिया था, उस जगह पे श्री राम जी का अब मंदिर बनने जा रहा है, वहां बनेगा और शायद 1 से 2 साल या 3 साल के अंदर ये मंदिर बन जाए। तो आज बहुत बड़ी खुशी की बात है। तो कह सकते हैं कि 2020 में कोरोना का टाइम है, उसके बावजूद भी इतना शुभ काम होने जा रहा है, इतना शुभ काम स्टार्ट हो गया है श्री राम जी का। और आज का दिन ये इसको ऐतिहासिक दिन बोलेंगे। और ये Ayodhya में जो मंदिर बनने जा रहा है, जो आज जो शिलान्यास हुआ, जो इसका जो ईंट रखा गया, जो नींव रखा गया, वो आप बोल सकते हैं कि ये इतिहास में भी दर्ज होगा कि Ayodhya में ये मंदिर बना इतने साल के बाद। तो दोस्तों जय श्री राम। और अब मैं यहीं पे वीडियो खत्म करता हूँ।